दोस्तों नमस्कार, lets crack UP exams में आपका स्वागत है। मैं utkarsh dwivedi. दोस्तों आर ओ aro 2016 की परीक्षा अब दो दिन शेष है। आपको किसी तरह की टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं। पहली बात तो कोर्ट में जो बदलाव हुए हैं, देखिए बदलाव के अगेंस्ट मैंने आपको पहले भी कहा है कि हम नहीं हैं। अगर महत्वपूर्ण जो कोई ऐसा बदलाव जैसे तेरह गुना कर दिया, नेगेटिव मार्किंग कर दिया, आप किसी से कम नहीं है कंपटीशन में, एक बात ध्यान रखिएगा। लेकिन ये जो लगातार परिवर्तन बिना बताए मनमर्जी कुछ भी चेंज कर दिया, स्केलिंग कुछ भी कर दिया, मॉडरेशन कुछ भी कर दिया, कोई भी एज ग्रुप का नंबर कम कर दिया या बढ़ा दिया, ये सब जो चीज़ें हो रही हैं ना, ये सब जो मनमानी हो रही है ना, ये जो अनियमितताएं हो रही हैं अधिकार की आड़ में, इसका बंद होना बहुत जरूरी है, जिसके लिए आपके पक्ष में फैसले आने बहुत आवश्यक है। कोर्ट में इसमें दो तीन केसेस चल रहे हैं, स्केलिंग को लेकर चल रहा है और उसमें भी आपके पक्ष में फैसला होने की पूरी उम्मीद है। आप लोग तैयार रहिएगा एक बड़े परिवर्तन के लिए, एक बड़ा जो है जन आंदोलन हम खड़ा करने वाले हैं और वो सिर्फ आपके बल पर। आज मीडिया प्रभारी ने जब नोटिस गया है, उनको पता चल गया कि इस नोटिफिकेशन के अगेंस्ट लोग जा रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट का एक महत्वपूर्ण फैसला है, उसको बेस बना करके तो बैकफुट पे आ गए। उनका यह है कि 18 गुना ही क्वालिफाई करा जाएंगे, मतलब मेंस के लिए 18 गुना लोग क्वालिफाई कराए जाएंगे प्रीलिम्स में आर ओ आर ओ के। एक तो ये सही बात, सकारात्मक बात निकल कर आई, लेकिन आपको यहीं नहीं रुकना है। हो सकता है 2022 के बाद ये सब कुछ चेंज कर दें एज, तो इनको तो नहीं रहने देना है ना किसी भी तरीके से। हमारी लड़ाई जो है ये पूरे सिस्टम के खिलाफ है। जो सिस्टम सिर्फ इन्होंने, इन्होंने तो खराब किया, सिस्टम को नष्ट कर दिया है। इसके पहले जड़ जो बनाई गई इसकी, इसको समूल नाश करना है, इस पूरे खराब सिस्टम का समूल नाश करना है, एक इंच भी नहीं छोड़ना है। जैसे कैंसर होता है ना, ये कैंसर है, इस कैंसर को हटा देना है हमेशा के लिए, ताकि किसी भी तरह का शक न रहे किसी परिणाम पे, बिना शक के एकदम सकारात्मक परिणाम आए और लोग अपने परिणाम से संतुष्ट हों। अच्छा है तब भी संतुष्ट हों, बुरा है तब भी संतुष्ट हों। ऐसा ना हो कि हाँ कुछ भी करके आ गया और पीसीएस ऑफिसर बन गया या फिर बहुत अच्छे पेपर किए लेकिन आपका नाम ही नहीं कहीं गायब है। तो ये सब कंडीशंस हमेशा के लिए समाप्त होनी चाहिए। इसके लिए बड़े कदमों की आवश्यकता है और वो सिर्फ आपके सहयोग से संभव है। हालांकि ये पॉलिटिकल कोई मंच नहीं है, एजुकेशनल वीडियोस ही यहाँ पर सही रहेंगे बनाने, लेकिन क्या करें, ऐसी स्थितियाँ ही हो गई हैं कि हर जगह केवल एक ही बात निकलती है, बदलाव बदलाव बदलाव, परिवर्तन परिवर्तन महापरिवर्तन।
और आप लोग 11 तारीख के बाद तैयार रहिएगा, एक बड़े परिवर्तन का आगाज होगा और ज़मीन से होगा, आप लोगों के सहयोग से होगा। तो पहली बात तो ये हो गई। दूसरी बात देखिए, आप लोगों को पहले ही बता दूं कि अभी आप कमेंट के बीच एक दो सपाई और बसपाई, कोई बीजेपी वाला, कोई कांग्रेसी आकर के कुछ न कुछ उटांग पटांग कमेंट करेगा, क्योंकि सब, क्योंकि जो बाकी पार्टी वाले हैं जिन्होंने बर्बाद करने में बहुत भूमिका उनकी भी रही है, ठीक है, आंदोलनों को बर्बाद करना, सिस्टम को ही इस तरह से लकवाग्रस्त कर देना कि आज जो कंडीशन है उन्हीं की वजह से है। बोया तो बीज उन्होंने, तो बोया बीज बबूल का तो आम कहाँ से होए। आज विरोध करके ये सत्ता में आ जाएंगे, कल विरोध करके इनका विरोध करके वो सत्ता में आ जाएंगे, और आप यही करते रहेंगे। तीस साल से जो हो रहा है वही करते रहेंगे। वास्तव में जो परिवर्तन होना चाहिए, लॉजिकल जो चीज़ें होनी चाहिए, वो तो हो ही नहीं रही हैं। वो सिर्फ आप कर सकते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि कमियां कहाँ पर है, वो नहीं जानते हैं। उनको तो बहुत सारे काम हैं, वो एक दो डिमांड आपकी मान लेंगे आंशिक रूप से, लेकिन वो जो भ्रष्टाचार की का जो पॉइंट है ना, जो सिस्टम में बन गया है, उसको ये पार्टियां तो कतई नहीं दूर करने वाली। लिख कर ले लीजिए आप। वो आप सोच रहे हैं कि कांग्रेस आ जाएगी, सपा आ जाएगी, बसपा आ जाएगी, कुछ ऐसा हो जाएगा, तो वह उसी तरह की भूल रहेगी जिस तरह की बीजेपी के लिए आपने सोचा था, ठीक है ना। अंधाधुंध भ्रष्टाचार होगा या तो कुछ नहीं होगा, जैसे कि इनके सरकार में वो सब बंद है, कहीं पर कोई भर्ती नहीं हो रही है। और UPPSC में तो 2018 में काफ़ी अनियमितताओं की भी खबर आ रही है। ऐसा नहीं भ्रष्टाचार बिल्कुल नहीं हुआ है, भ्रष्टाचार की भी खबर आ रहा है। अब आप कहोगे कि आप लोगों का नहीं हुआ तो आप लोग कुछ भी, जिसका नहीं होता है बोलता है, हाँ जिसका नहीं है बोलता है, सही बात है, ठीक है, आप वही समझ लो। जिसके मन में ये बात आ रही है उसके लिए आपका, आपकी बात मैं स्वीकार कर रहा हूँ, ठीक है, आपकी बात भी स्वीकार कर ले रहा हूँ, इसलिए अब विरोध मत करिएगा, ठीक है ना, खाली आप बैठिए फुर्सत से। चलिए फिलहाल 18 गुना लोग बुलाए जाएंगे, तो ये टेंशन अगर माइंड में था आपके तो वो निकाल दीजिए। निगेटिव मार्किंग के लिए अभी कोर्ट में रिट है, देखिए क्या होता है, वो हम आपको सूचित कर देंगे जैसा होगा, ठीक है। हमारा विरोध इस परिवर्तन, इस छोटे परिवर्तन से नहीं, बल्कि इनकी मनमानी से है। इनकी मनमानी बंद होनी चाहिए लोगों के सामने के बाद। ये तो बंद नहीं होगी 2022 तक या जब तक ये समाप्त नहीं होंगे पूरी तरह सिस्टम को जब तक क्लियर नहीं किया जाएगा, लेकिन कम से कम लोगों तक ये जानकारी तो आएगी, हाँ कोर्ट ने ऐसा फैसला दिया, ये हो रहा है, इन इनमें भी ऐसा हो रहा है जैसा पिछली सरकार में हुआ था, कुछ अलग नहीं है ये, उनसे ज़्यादा ही है, उनसे कई गुना बढ़कर है।
काफ़ी लोगों को टेंशन है, एग्ज़ाम नज़दीक है, दो तीन, दो दिन एग्ज़ाम के हैं। आपको मैं बता दूं कि आपको बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। अस्सी पहले में कर दीजिए और पचास दूसरे में कर दीजिए, निगेटिव मार्किंग है इसलिए मैं कह रहा हूँ। अस्सी पहले पेपर में, पचास दूसरे पेपर में, आराम से सिलेक्शन हो जाएगा आपका, ठीक है। एक सौ तीस से ज़्यादा नहीं जाएगी आपकी कट ऑफ, उससे ज़्यादा आपको आता है तो करिए ना, नहीं आता है तो एक सौ तीस अगर हो रहा है तो आप कंफर्टेबल जोन में रहिएगा, ठीक है। अब बाकी पेपर बहुत ज़्यादा टफ बना देते हैं तो देखेंगे, वो जब आप एग्ज़ाम देकर आओगे तभी पता चल पाएगा कि क्या कंडीशन है, ओके। मतलब आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है किसी भी तरह की, जितना आएगा आप करिएगा, तुक्का मारने के चक्कर में रहिएगा क्यों न, न रहिएगा, क्योंकि पिछली बार ऐसा ही हुआ था। आर ओ आर ओ में काफ़ी दिग्गज लोग सेलेक्ट नहीं हो पाए थे प्रीलिम्स में, उसका रीज़न यही था कि ज़रूरत से ज़्यादा प्रश्न कर दिए थे, एक सौ पैंतालीस के चक्कर में पड़ गए थे। एक सौ पैंतालीस तब जाता था जब निगेटिव मार्किंग नहीं रहती थी, अभी माइनस मार्किंग है, वो भी तगड़ी है, वन थर्ड है। पेपर पहले जैसा सरल नहीं बनेगा, पेपर का स्टैंडर्ड कुछ रहेगा, पहले की तरह पेपर अब नहीं बनता है, आपको जानकारी होनी चाहिए UPPSC के बारे में, तो ठीक है, ये आपको काम करना है। बाकी तो ये एक आकलन है मेरा कि इतना कट ऑफ जाना चाहिए, बाकी पेपर देखने के बाद कम ज़्यादा जो भी होगा वो डिस्कस करेंगे। अभी इतना लॉजिकल नहीं है कट ऑफ के बारे में डिस्कस करना, लेकिन एक सामान्य जो मेरा आइडिया है कि हाँ ऐसा ही होगा, वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।